पहले तो आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है Pooja rawat। स्वागत है आपका मेरे फिर से एक नए ब्लॉग में, नए दिन के साथ और देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत नज़ारों के साथ। और शाम के लगभग पाँच बज चुके हैं, तो आज मैं सुबह से नहीं बनाया मैंने ब्लॉग क्योंकि मेरे पास ज़्यादा कुछ नहीं था आज बताने के लिए। तो आज मैं शाम को ही ब्लॉग बना रही हूँ अपना। और ये देखिए दादी हमारे घर में आ रखी है और मैं आज आप लोगों को कुछ खास दिखाने वाली हूँ, शायद आप लोगों ने पहले देखा भी नहीं होगा वो, और मैंने भी बस अपने गांव में ही वो चीज़ देखी है, तो मैं आज आप लोगों को भी दिखाती हूँ वो चीज़। और यो हमारे गांव को सबसे पुराना घर चा, ये खू तिवर बुल्दी, और देख सकते हो वख बटी और सीधा यख तक चो। और यो दूसरा घर चा, ये खू डंडल बुल्दी, ये यख बड़े यख तक च। मतलब आजकल इन घर बन तो मुश्किल ही छी, पर ये पुराना घर छी हमारे गाँव का सबसे ज़्यादा। आपको कुछ खास दिखाना चाहती हूँ, इसके अंदर है तो दिखाती हूँ आपको, क्योंकि ये घर बहुत पुराना है तो इसके अंदर वो चीज़ें है। और ये है वो खास चीज़ जो मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ। इसको बारहसिंगा बोलते हैं और गढ़वाली में लोग इसको जड़ा बोलते हैं और वैसे इसको हिरन भी बोलते हैं। तो ये देख सकते हो, अब ये काफ़ी पुराने ज़माने से है, मतलब इस घर में तो मैंने यही इस गांव में ये चीज़ देखी, बाकी और कहीं नहीं है। ये, ये काफ़ी पुराना है और ये बहुत घने वाले जंगल में पाया जाता है। ये बारहसिंगा बोलते हैं इसको। तो इसके सींग हर साल, जितने साल की इसकी उम्र होगी इतने साल में इसके सींग भी बड़े होते हैं। तो बारह साल अगर ये जिएगा तो बारह साल में इसके बारह सींग होते हैं। और इसके सींग भी टहनी जैसे होते हैं, काफ़ी बड़े होते हैं इसके सींग। तो ये है बारहसिंग, मतलब बारहसिंगा बोलते हैं इसको लोग। सींग बताए आपको, जो टहनी जैसे होते हैं वो बिस्मार के काम आते हैं। बाकी मेरे को इसके बारे में ज़्यादातर नॉलेज नहीं है तो ताई लोगों को पूछती हूँ, मैंने यहाँ पे इकट्ठा करके रखे हैं लोग, तो ये है वो लोग, उन लोगों से पूछती हूँ।
काम आता है फाड़ा फुंसियों में लपोट दो, घोट घोट के लगाओ उनको, जैसे चंदन लगा।
जड़ा सिंगिन काम आंदा नन फाड़ा फुंसी यो बिसाया छी उफा भी घोट के लगाओ।
हाँ, ठीक है।
तो सही हो जानी।
अरे काम आंदू ते तो तो पता घोट दची बिस्मार दे अतब लपोट दची हुआ मा है आता लपोट के लगा अजय पेट में दर्द भी तो घोट घोट के गिलास में साला आता पेट फटाता वो जन फट।
और ये देखिए इन्होंने काफ़ी सुंदर डिज़ाइन कर रखा है इन पे, और बहुत पुराने ज़माने से है, पर अभी भी इनका डिज़ाइन ख़राब नहीं हुआ। और जो इस तिवारी पे ये है तो ये लकड़ी से बन रखे हैं। और ये तिवारी आजकल मतलब कोई नहीं बनानी थी, क्योंकि बाण मुश्किल नहीं नामुमकिन चाह दो को तो सुंदर सुंदर डिज़ाइन कही भरा। और ये लकड़ा कही पूरा डिज़ाइन, मतलब जो बिम बड़े अच्छे का तो काफ़ी अच्छो कही चा। तो इन मिस्त्री मिलने मतलब मुश्किल क्या नामुमकिन छी। तो यो घर भी अभी हम गाँव छे छी। और जो यो तिवारी और डंडल छ ना तो यो हमारे गढ़वाल शान छी, देख सकते हो तुम।
और लोग मेरे को बोलते हैं कि हमारे गाँव में अभी भी पत्थर वाले घर हैं तो ये पत्थर वाले घर पहाड़ों की शान है। अगर यहाँ पे भी लेंटर वाले घर बन जाएँगे तो शहर और पहाड़ों में क्या अंतर हो जाएगा? तो ये पत्थर वाले घर भी हमारे पहाड़ों की शान है और ऐसे घर तो आजकल देखना मुश्किल ही नामुमकिन हो गया है। तो देख सकते हो इतने अच्छे अच्छे घर हमारे गाँव में अभी भी है पुराने जमाने के, जो अभी भी है इस गाँव में। पुराने घर के गेट देख सकते हो आप, कुछ ऐसे होते थे कमरे के अंदर जाने के लिए तो काफ़ी छोटे होते थे ये, और ये जानबूझ के छोटे बनाए होते थे ताकि लोग झुक के चले। और ये देखिए इसके अंदर भी तीन कमरे हैं, दो इधर और एक इधर। तो अब तो इस घर में कोई नहीं रहता, ऐसी लकड़ी रखी है किसी और ने। ये देखिए पत्थर से काफ़ी अच्छा डिज़ाइन कर रखा है तो इसको बनाने में भी काफ़ी टाइम लगा होगा। वैसे पत्थर वाले घर बनाने में तो काफ़ी टाइम लगता ही है, पर ये देखो कितने सुंदर सुंदर डिज़ाइन बना रखे हैं उन्होंने। एक गेट ये है तो इस पे काफ़ी अलग डिज़ाइन है। ये देखिए और इस पे देखो पत्थर से काफ़ी अच्छा डिज़ाइन कर रखा है तो इसको बनाने में भी और पुराने जमाना में कुछ इन बियार बढ़िया रहंदा चाहिए सामान उमान रखना को। और इस पत्थर पे भी काफ़ी अच्छा डिज़ाइन कर रखा है। ये देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी पुराने जमाने का सामान है। इसको जंदरू बोलते हैं, इसको मंदरू बोलते हैं, इसको द्वारा बोलते हैं। और ये द्वारा है, ये काफ़ी पुराने ज़माने का है तो आजकल ये चीज़ भी नहीं मिलती। लोगों ने जो ये थे वो फेंक दिए, क्योंकि आजकल तो अनाज हो नहीं रहा तो इसमें पुराने ज़माने में मंडुआ उंडुआ रखते थे। तो कुछ ऐसा होता है और इसमें कुछ नहीं है, खाली है ये। और ये है मंदरू, ये धान मारने के काम आता था पुराने ज़माने में। तो आजकल तो ऐसे लोगों ने फेंक रखा है ये, क्योंकि धान वान तो कुछ होता नहीं है। तो ये पुराने ज़माने की पुरानी चीज़ें हैं। और ये है पुराने ज़माने की चक्की, इसको जंदरू बोलते हैं। तो इसमें ही लोग पुराने ज़माने में आटा उटा पीसते थे मतलब गेहूँ वेहूँ वगैरह इसमें ही पीसते थे। और और ये टेबल बहुत पुराने ज़माने का है मतलब हम लोग भी इसमें बैठे हैं तो काफ़ी पुराने ज़माने का है ये टेबल, इन लोगों ने बताया मेरे को। तो ये देख सकते हो, और अभी भी काफ़ी मज़बूत है, काफ़ी मोटा है, हिल भी नहीं रहा ये। और ये देखिए नीचे पूरी घास जम रखी है, क्योंकि इस घर में अब कोई नहीं रहता। और इस घर के बाहर ये शीशा लगे हैं तो ये भी काफ़ी पुराने ज़माने से लगे हैं शीशे। अब तो फूट भी गया, एक ये है और एक ये है। जे ख्वाल में अभी छु वे ख्वाल नाम चा बीचक ख्वाल। त्यो के लिए बीच बीच चा इले एक नाम बीचक ख्वाल रख्यु च। और ये घर मा शादी उदी रामलीला उमलीला वगैरह सब यही घर में हुन्छ बहुत पहली बटी तो अभी भी यखी हुंदा। और अब मैं अपने गाँव के पुराने वाले घर में जा रही हूँ मतलब जो बहुत पुराने ज़माने से है तो उसका नाम है दलमबाड़ी तो दिखाती हूँ आप लोगों को। और जो ये घर है, इस घर का नाम है दलमबाड़ी, यहाँ से और ओ वहाँ तक। तो ये भी काफ़ी पुराने ज़माने का घर है और काफ़ी पुराने ज़माने से है। और इस पे टिस से मिस नहीं बिगड़ा मतलब जैसा था वैसा ही है। इस घर में भी काफ़ी पुरानी पुरानी चीज़ें हैं तो मैं वो आप लोगों को आज दिखा देती हूँ। और ये देखिए दरवाज़ा काफ़ी पुराने ज़माने का है और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन कर रखा है इस दरवाजे पे। ऊपर देखिए पत्थरों से काफ़ी अच्छा डिज़ाइन कर रखा है।
और ये डिज़ाइन बनाना काफ़ी मुश्किल है तो देख सकते हो आप लोग। और ये देखिए पत्थर पे काफ़ी अच्छा लिख भी रखा है तो पे दो हाथी बना रखे हैं तो काफ़ी सुंदर लग रहे हैं हाथी भी। और ये भी देखो, ये पत्थर पे भी ओम बना रखा है और काफ़ी अच्छे अच्छे श्लोक भी लिख रखे हैं इस पे। तो इसीलिए मैं इस घर में आई क्योंकि ये घर मुझे पता था बहुत पुराने जमाने से और इस घर में बहुत अच्छा अच्छा डिज़ाइन भी बना रखा है पुराने जमाने के लोगों ने। वो भी डिज़ाइन पत्थरों पे बना रखा है जो आजकल तो मतलब मुश्किल क्या नामुमकिन है। तो काफ़ी अच्छा है ये घर। अब इस घर में जितने भी डिज़ाइन बना रखे हैं ना पत्थर से, वो मैं सब आप लोगों को दिखा देती हूँ। और ये देखिए पुराने ज़माने में कुछ ऐसे खिड़कियाँ हुआ करती थी। तो एक ऊपर भी है और एक नीचे भी है। और ये देखिए कुछ अलग सा दरवाज़ा है और इस पे ये कुंडी है ना, ये बड़ी अजीब सी है। इस घर के चारों तरफ़ से रास्ते हैं तो बचपन में हम इस घर में खेला करते थे तो उस टाइम से इस घर में कोई लोग नहीं रहते मतलब मैंने अभी तक कोई लोग देखे नहीं इस घर में। घर में कोई लोग नहीं रहते, पर फिर भी ये घर अभी जैसा का तैसा ही है मतलब अभी भी वैसा ही है, काफ़ी अच्छा है अभी भी। इस घर की बगल पे लग रखा है नल की आँगन पे देखो पूरी घास जम रखी है और इस साइड को तो पूरा दुबलू जम रखा है। और एक ये घर है हमारे गाँव में तो ये भी काफ़ी पुराने टाइम से है और इस घर में भी अब कोई नहीं रहता तो हालत देख के तो लग ही रहा होगा आप लोगों को क्या बुरी हालत हो रखी है इस घर की। तो ये लोग भी शहर में ही रहते हैं। और इस घर में भी तिवरी है और किसी ने यहाँ पे जख्या सुखा रखा है, पता नहीं किसका होगा, जिनकी ये गाय होगी शायद उनका ही होगा ये भी। तो इस घर के भी काफ़ी बुरे हाल हो रखे हैं और काफ़ी देख सकते हो आप पुराने ज़माने के घर कितने बड़े होते थे। तो उस ज़माने में इन घरों में ना रहने की जगह भी कम होती थी और आजकल तो घर बड़े हैं पर लोग नहीं हैं घर में। देख सकते हो पूरे घर खाली है हमारे इधर भी। और ये जो है ना इस पे दराती पे धार लगाई जाती है इस पे। हमारे यहाँ एक पलंडुंगु बोल और दाती पर ये धार लगे जाना मतलब दाती पले जांदी यहाँ हम अभी दलमबाड़ी हैं छै तो अब दलमबाड़ी में थोड़ा सा लेवल घर भी दिखा देना और मैं दगड़ी दादी आ दोस्त बढ़ के मैं आ रहे के लिए सब घूमना गए छी। दलमबाड़ी के कुछ घर इस साइड को भी हैं। तो ये देखिए, ये घर भी ऊपर से टूट चुका है। इन लोगों ने नया वाला घर बना दिया ये। और इधर भी ये घर थोड़ा थोड़ा खराब होने लगे हैं तो उन लोगों ने भी उधर घर बना लिया है। ये देखिए, पुराने जमाने के घरों पे कुछ ऐसी चिनाई होती थी पत्थरों पे, और इनकी उस टाइम पे लिपाई पुताई नहीं होती थी, क्योंकि उस टाइम को लोगों को ज़्यादा इसके बारे में नहीं था पता। तो ये देखिए, कुछ ऐसी चिनाई करते थे उस ज़माने में तो काफ़ी अच्छी चिनाई है। तो आजकल के ज़माने में लोग ऐसे घर इसीलिए नहीं बनाते क्योंकि ऐसा मिस्त्री मिलना भी मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। और यो थोक दरू घर च त्यो भी काफ़ी बड़ू च। और ये एक भीतर काफ़ी अच्छू च मतलब मैं गई छे ये कमरा के अंदर तो काफ़ी अच्छू च कमरा अंदर। और ये दादी देखो नब्बे साल की हो गई है, काफ़ी जवान है भी। ये देखिए इस गाय पे बीमारी आ रखी है फोड़े वाली, तो इसके तो बहुत बुरे हाल हो रखे हैं।
एक साल से
और इस बीमारी की कोई इलाज नहीं है इस बीमारी का। और ये देखिए यार अभी इसका छोटा सा वो बच्चा भी है। रो मैसेज करनी। और ये भी बहुत पुराने ज़माने का घर है, तो पर इन्होंने आगे नया बना लिया है, पर उस साइड को तो पुराना ही है। ये देखिए जो लोग घर में नहीं रहते उनके घर के हाल देखो, पूरी घास जम रखी है घर में।
अब
के घर जे पिन्ने ऊपर घास ही घास जमी जा।
विनोद।
और ये दादी भी घास लेके आ चुकी है घसेरी। एक ये दादी इधर से आ रही है। और ये जद भी घर मिल तुमते दिखाए छी घर में कोई नहीं रहना अब, तभी यूँ घर बहुत बुरा हाल हुआ छी। मैं अपनी वीडियो का एंड अब यहीं पे करती हूँ। I hope आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई तो लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। मैं Pooja rawat मिलती हूँ आप लोग को फिर से अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, अपने काम पे खूब व्यस्त रहे। Okay bye.